नमस्कार, मैं प्रज्ञा धरधर तीस खबरों में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं देश प्रदेश के अब तक के प्रमुख खबरों को। त्योहारों पर केंद्र की मोदी सरकार ने सरकारी कर्मचारियों और आम नागरिकों को बड़ा तोहफा दिया है। इसे लेकर नई दिल्ली में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में बुधवार को कैबिनेट की बैठक हुई। इस मीटिंग में जहां केंद्रीय कर्मियों के डीए बढ़ाने करने पर फैसला लिया गया, तो वहीं रेलवे विभाग के नॉन गैजेटेड रेलवे कर्मचारियों को दीपावली बोनस देने पर मोहर लगी। साथ ही किसानों के लिए गेहूं के एमएसपी में भी बढ़ोतरी की गई है। हाल ही में आई आई ग्लोबल थ्रेट असेसमेंट 2023 की रिपोर्ट के आंकड़े बेहद चौंकाने वाले हैं। इस रिपोर्ट के अनुसार बच्चों के ऑनलाइन शोषण में बेतहाशा बढ़ोतरी देखी जा रही है। इंटरनेट पर बाल शोषण की सामग्री में सतासी फीसदी बढ़ोतरी देखी गई है। बी प्रोटेक्ट ग्लोबल अलायंस ने अपनी चौथी ग्लोबल थ्रेट असेसमेंट रिपोर्ट जारी की है, जिसमें पता चला है कि 2019 के बाद से रिपोर्ट की गई बाल यौन शोषण सामग्री में सतासी फीसदी की वृद्धि हुई है और वैश्विक स्तर पर तीन दशमलव दो करोड़ से ज्यादा बाल शोषण के मामले रिपोर्ट किए गए हैं। त्योहारी सीजन में बढ़ती महंगाई को कंट्रोल करने के लिए केंद्र सरकार ने कमर कस ली है। इसके लिए अभी से ही ताबड़तोड़ फैसले लिए जा रहे हैं ताकि दशहरा और दिवाली पर खाद्य पदार्थों की कीमतों को बढ़ने से रोका जा सके। यही वजह है कि सरकार ने चीनी पर लगे प्रतिबंध को अगले आदेश तक के लिए बढ़ा दिया गया है। सरकार को उम्मीद है कि उसके इस फैसले से त्योहारी सीजन में चीनी की सप्लाई प्रभावित नहीं होगी, जिससे कीमतें नियंत्रित रहेंगी। दरअसल घरेलू मार्केट में चीनी की पर्याप्त उपलब्धता बनी रहे, इसके लिए इकतीस अक्टूबर दो हज़ार तेईस तक के लिए चीनी के निर्यात पर बैन लगा दिया गया है। मौजूदा समय देश की सबसे तेज स्पीड से चलने वाली ट्रेन वंदे भारत है, जो कुछ रूट पर 160 किलोमीटर प्रति घंटे की अधिकतम रफ्तार से चलती है। अब वंदे भारत को टक्कर देने के लिए एक और ट्रेन पटरी पर आधिकारिक रूप में आने वाली है। इस ट्रेन का लंबे समय से देश के लोगों को इंतजार था, जो खत्म होने वाला है। यह ट्रेन न भारतीय रेलवे की है और न ही मेट्रो ट्रेन की है। मौजूदा समय वंदे भारत एक्सप्रेस की अधिकतम स्पीड 160 किलोमीटर प्रति घंटे की है। हालांकि इसका डिजाइन 180 किलोमीटर प्रति घंटे के अनुसार किया गया है। केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी ने 19 अक्टूबर यानी आज अमृतसर में देश का सबसे ऊंचा राष्ट्रीय ध्वज फहराया। यह तिरंगा आईसीपी अटारी पर स्थापित किया गया है। तिरंगे की ऊंचाई 418 फुट है। यह तिरंगा पाकिस्तान तक साफ दिखाई देगा। इससे पहले वह श्री हरमंदिर साहिब में माथा टेके। अमृतसर के डीसी घनश्याम थोरी ने बताया कि नितिन गडकरी गुरुवार सुबह अमृतसर पहुंचे और श्री हरमंदिर साहिब में माथा टेकने के बाद दिल्ली कटरा एक्सप्रेसवे के कार्यों की समीक्षा की और इसके बाद वह गाँव हरसा छिना के पास चल रहे नेशनल हाईवे के कार्यों की भी समीक्षा की। इसराइल हमास युद्ध के बीच गाजा पट्टी तक मानवीय सहायता पहुंचाने की अनुमति देने के लिए ब्राजील के एक प्रस्ताव पर संयुक्त राष्ट्र में मतदान किया गया। हालांकि इस प्रस्ताव को मंजूरी नहीं दी जा सकी। संयुक्त राष्ट्र में ब्राजील के राजदूत सर्जियो फ्रैंका डेनिस ने बताया कि पक्ष में बारह वोट पड़े, जबकि इसके विरोध में एक वोट पड़ा। इसके अलावा दो देश अनुपस्थित रहे। उन्होंने बताया कि परिषद के एक अस्थायी सदस्य के नकारात्मक वोट के कारण ब्राजील के नेतृत्व वाले प्रस्ताव को स्वीकार नहीं किया गया है। Supree court ने हिंदुओं, जैनियों, बौद्धों और सिखों द्वारा धार्मिक स्थलों की स्थापना, प्रबंधन और रखरखाव का अधिकार देने की मांग वाली जनहित याचिका बुधवार को सुनवाई करने से इनकार कर दिया। मुख्य न्यायाधीश डीवाई चंद्रचूड़ की अध्यक्षता वाली पीठ ने इस मामले पर सुनवाई के लिए विचार करने से इनकार करते हुए कहा कि यह मामला विधायिका के अधिकार क्षेत्र में आता है और अदालत इसमें प्रवेश नहीं करना चाहेगी।
पूरे भारत में अभी त्योहारों का मौसम है, खासकर उत्तर भारत में बड़े पैमाने पर आने वाले समय में त्योहार है, जिसमें आमतौर पर लोग बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेते हैं। इसे लेकर रेलवे ने एहतियातन लोगों से अपील की है, जिसमें रेलवे ट्रैक के आसपास किसी भी तरह के त्योहार से संबंधित आयोजन नहीं करने की हिदायत दी गई है। नॉर्दर्न रेलवे के जनरल मैनेजर शोभन चौधरी ने टीवी नौ भारतवर्ष से खास बातचीत में बताया कि हमने इसके लिए लोगों से अपील कर रहे हैं कि रेलवे ट्रैक से दूर किसी भी त्योहार का आयोजन करें। इसके साथ ही स्थानीय स्तर पर प्रशासन को भी ऐसी गत, किसी गतिविधियों पर सतर्क रहने को कहा गया है। वर्ल्ड कप के रोमांच के बीच लोग फैंटेसी ऐप्स पर लाखों रुपए जीत रहे हैं, लेकिन महाराष्ट्र के एक पुलिसकर्मी को करोड़ों रुपए जीतना महँगा पड़ गया। Pimpri Chinchwad police sub inspector Somnath Jende ने ड्रीम इलेवन पर एक दशमलव पाँच करोड़ रुपए जीते थे। महज चौबीस घंटे के अंदर ही उन पर इंक्वायरी बैठ गई थी और अब प्रारंभिक जांच के बाद बुधवार को उन्हें सस्पेंड कर दिया गया। सहायक पुलिस आयुक्त सतीश माने ने पहले पीएसआई जेंडे के खिलाफ प्रारंभिक जाँच शुरू करने की पुष्टि की थी। कांग्रेस पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी ने अपनी मां सोनिया गांधी को एक डॉगी गिफ्ट के तौर पर दिया, जिसका नाम उन्होंने नूरी रखा था। ये बात जैसे ही सोशल मीडिया पर वायरल हुई, वैसे ही विवाद खड़ा हो गया। उत्तर प्रदेश के प्रयागराज में राहुल के खिलाफ एक व्यक्ति कोर्ट पहुँच गया है। अदालत में याचिका दायर करवाने वाले शख्स एआईएमआईएम के प्रदेश प्रवक्ता मोहम्मद फरहान है। बता दें कि हाल ही में राहुल गांधी ने इस पपी को वर्ल्ड एनिमल डे पर गिफ्ट किया था और इसका वीडियो भी शेयर किया गया है। अब एआईएमआईएम मोहम्मद फरहान ने डॉगी का नाम नूरी रखने पर नाराजगी जाहिर की है और राहुल गांधी पर धार्मिक भावनाओं को आहत करने का आरोप लगा है। जन सुराज पार्टी के संस्थापक और सुप्रीमो प्रशांत किशोर ने कहा कि 2024 का लोकसभा चुनाव तय समय से पहले हो सकता है। पीके ने बिहार के सीएम नीतीश कुमार पर निशाना साधते हुए कहा कि वो एनडीए छोड़ दिए तो राज्यसभा उपसभापति के पद से अपने एमपी को क्यों नहीं हटा रहे हैं। उन्होंने कहा कि 2015 में बिहार की जनता ने वोट दिया, लेकिन ये आदमी 2017 में भाग गया, फिर पलटी मारेगा, ये लिख कर रख लीजिए। बिहार में कृषि रोड मैप की शुरुआत करने के लिए राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू बुधवार 18 अक्टूबर को पटना पहुँची थी। कृषि रोड मैप के उद्घाटन के बाद राष्ट्रपति पटना साहिब स्थित गुरुद्वारा में मत्था टेकने पहुँची। पटना साहिब गुरुद्वारा से वापस जाने के दौरान रास्ते में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू प्रोटोकॉल को तोड़ते हुए सड़क के किनारे खड़े लोगों से हाथ मिलाया। राष्ट्रपति को करीब से देखने के यादगार पल को लोगों ने अपने मोबाइल में कैद कर लिए। हालिया शोध में पता चला है कि बहुत अधिक मेहनत करने से अत्यधिक तनाव पैदा हो सकता है और तनाव विभिन्न प्रकार की स्वास्थ्य समस्याओं का कारण बनता है। तनाव लेने से हृदय रोग से लेकर स्ट्रोक और मोटापा तक के रोग हो सकते हैं। General circulation, cardiovascular quality and outcomes में प्रकाशित एक शोध से पता चला है कि उच्च तनाव से पुरुषों में हृदय रोग विकसित होने की संभावना दोगुनी हो सकती है, जो हार्ट अटैक और अन्य स्वास्थ्य समस्याओं का कारण बन सकती है। शोधकर्ताओं ने 2000 से 2018 तक 18 वर्षों तक हृदय रोग के छह हजार चार सौ पैंसठ श्रमिकों पर शोध किया। इजरायल हमास जंग लगातार जारी है। इसी बीच फिलिस्तीन का समर्थन करने वाले एनसीपी चीफ शरद पवार पर असम सीएम हिमंत शर्मा ने तंज कसा है। उन्होंने कहा है कि क्या वह सुप्रिया सुले को हमास की तरफ लड़ने के लिए गाजा भेजेंगे। बता दें कि इजरायल हमास जंग में शरद पवार ने फिलिस्तीन का सपोर्ट किया था, जिसके बाद बीजेपी ने उनकी कड़ी आलोचना की थी। एएनआई से बात करते हुए शर्मा ने कहा, मुझे लगता है कि शरद पवार सुप्रिया मैडम को हमास के लिए लड़ने के लिए गाजा भेजेंगे।
Supree court उस वक्त नाराज हो गया जब एक जज साहब ने उच्चतम न्यायालय के निर्देश के बावजूद अपना फैसला सुना दिया। इसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने जज को तलब कर लिया और व्यक्तिगत तौर पर पेश होने को कहा। दरअसल सुप्रीम कोर्ट ने एनसीएलटी यानी national company law appellate tribunal के judicial member justice Rakesh Kumar और टेक्निकल सदस्य आलोक श्रीवास्तव को अदालत की अवमानना का नोटिस जारी किया है। उप मुख्यमंत्री Tejashwi प्रसाद यादव ने कहा कि बिहार में चौमुखी विकास हो रहा है, चाहे वह बात इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट का हो या विकास के दूसरे पैमाने के जीडीपी विकास के मामले में बिहार देश के तीन शीर्ष राज्यों की श्रेणी में शुमार हो गया है। उन्होंने कहा कि राज्य में कृषि उत्पादन बढ़ा है, चावल, मक्का, आलू, टमाटर और फल के उत्पादन में बिहार देश के अग्रणीय राज्यों में शामिल हो गया है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने जो काम किया है उसका फायदा राज्य के आम लोगों के साथ साथ किसानों को भी हुआ है। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ से जुड़े संगठन स्वदेशी जागरण मंच ने केंद्र सरकार से यह मांग की है कि सरकार को भारत को बदनाम करने वाले रिपोर्ट्स के प्रकाशन पर रोक लगाने के लिए प्रयास करना चाहिए और ऐसा करने के लिए भारत सरकार को राजनयिक स्तर पर भी इस मुद्दे को उठाना चाहिए। मंच ने भारत सरकार से संयुक्त राष्ट्र से जुड़ी एजेंसियों के साथ भी इस मुद्दे को उठाने की मांग की है। देश में इस समय नवरात्रि और दुर्गा पूजा की धूम मची हुई है। हर तरफ नवरात्रि को लेकर चहल पहल देखने को मिल रहा है। अभी कुछ दिन पहले गुजरात के एक शख्स ने नवरात्रि को लेकर तीन किलो की पगड़ी बनाई थी और उसे अपने सिर पर सजा रखा था। पगड़ी में शख्स ने राम मंदिर, चंद्रयान तीन की सफलता और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को प्रदर्शित किया था। पश्चिम बंगाल के कोलकाता से भी कुछ ऐसा ही देखने को मिल रहा है, जिसमें माँ दुर्गा के पंडाल के लिए बड़ा सा गोलगप्पा बनाया गया है और उसके अंदर माँ दुर्गा को विराजमान किया गया है। इस अनोखे पंडाल को देखने के बाद हर कोई हैरान रह गया है। अमेरिका ने बीते दिन बुधवार को संयुक्त राष्ट्र के एक प्रस्ताव को वीटो कर दिया, जिसमें इजरायल पर हमास के हमलों, नागरिकों के खिलाफ हिंसा की निंदा करने और गाजा में फिलिस्तीनियों को मानवीय मदद पहुंचाने का आग्रह किया गया था। पंद्रह सदस्यीय सुरक्षा परिषद के बारह सदस्यों ने प्रस्ताव के पक्ष में, जबकि अमेरिका ने विरोध में मतदान किया, जबकि दो सदस्य अनुपस्थित रहे। इजरायल और हमास के बीच जारी लड़ाई के बीच भारत ने हैंग ग्लाइडर के उपयोग का लेकर नियम सख्त कर दिए हैं। बिना परमिशन के हैंग ग्लाइडर उड़ाए गए तो उन्हें मार गिराया जा सकता है। इजरायल पर हमास के आतंकी हमले के बाद भारत में डीजीसीए ने नेशनल सिक्योरिटी को देखते हुए हैंग ग्लाइडिंग के नियमों को कड़ा कर दिया है। भारत में हैंग ग्लाइडर उड़ाने के लिए अब डीजीसीए से परमिशन लेने की जरूरत होगी। बिना परमिशन इसकी बिक्री भी नहीं की जा सकती है और ऐसा कोई करता है तो दुकान शट डाउन कर दिया जाएंगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के कार्यकाल में भारत और इजरायल के संबंध में काफी मधुर हुए हैं। ऐसे समय में जब हमास के साथ वहां की सेना युद्ध लड़ रही है, भारत ने अपना पूर्ण समर्थन दिया है, कई अवसर पर अपनी प्रतिबद्धता दोहराया है। इजरायल को भी भारत पर पूरा भरोसा है, इसलिए इंडियन एक्सप्रेस को दिए एक इंटरव्यू में भारत में इजरायल के दूत नोआर गिलोन ने कहा कि इजरायल हमास के साथ लंबी लड़ाई के लिए तैयार है। साथ ही उन्होंने भारत के साथ दोस्ती की भी सराहना की है। कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने मंगलवार को केंद्र सरकार पर चुनावों के लिए सेना का राजनीतिक इस्तेमाल करने का आरोप लगाया और दावा किया कि सत्तारूढ़ दल ने सैनिकों की लोकप्रियता का फायदा उठाकर सेना की गरिमा को ठेस पहुंचाई है। उन्होंने दावा किया कि नरेंद्र मोदी सरकार ने सेना से देश भर में सेल्फी पॉइंट बनाने को कहा है, जहां सैनिकों की बहादुरी के बजाय उसकी योजनाओं का प्रचार किया जाएगा।
भारत निर्वाचन आयोग ने राजस्थान की चुनावी जब्ती प्रणाली को काफी सराहा है। भारत निर्वाचन आयोग के उपायुक्त अजय भादु ने यहां एनफोर्समेंट एजेंसियों की राज्य स्तरीय बैठक में कहा कि अभी तक राजस्थान का सीजर संबंधी काम शानदार रहा। बीते 9 अक्टूबर को आदर्श आचार संहिता लागू होने के बाद से अब तक एजेंसियों ने 105 करोड़ रुपए से ज्यादा की कीमत की अवैध सामग्री जब्त कर नया रिकॉर्ड बनाया है। लोकसभा चुनाव के पहले सपा चीफ अखिलेश यादव अपने कार्यकर्ताओं को प्रशिक्षण देना चाहते हैं, इसलिए नैमिषारण्य से शुरू हुआ प्रशिक्षण शिविर कार्यक्रम कई अलग अलग जनपदों में अब तक हो चुका है। इन शिविरों में कार्यकर्ताओं को समाजवादी पार्टी की कार्य पद्धति और विपक्ष से लड़ने की रणनीति पर प्रशिक्षण दिया जा रहा है। शाहजहांपुर में भी गुरुवार से दो दिवसीय प्रशिक्षण कार्यक्रम शुरू हो गया है, जिसमें अखिलेश यादव भी देर शाम शिरकत करेंगे। Bollywood film star Tiger Shroff इन दिनों अपनी फिल्म गणपत को लेकर सुर्खियों में बने हुए हैं। यह फिल्म कल यानी 20 अक्टूबर को सिनेमाघरों में रिलीज होने वाली है। इस फिल्म में वह एक्शन अवतार में नजर आने वाले हैं। इसके अलावा वह रोहित शेट्टी के कॉप यूनिवर्स में भी शामिल हो गए हैं। रोहित शेट्टी के सिंघम की सीरीज में टाइगर श्रॉफ स्पेशल कॉप की भूमिका में नजर आने वाले हैं। रोहित शेट्टी ने आधिकारिक रूप से इसकी घोषणा की है। ठाकुर बांके बिहारी मंदिर में श्रद्धालुओं के अधिक ठहराव से होने वाली भीड़ को रोकने के लिए वह मंदिर के अंदर मोबाइल के इस्तेमाल पर रोक लगाने की तैयारी की जा रही है। जिला प्रशासन की योजना के तहत मंदिर में दर्शन को आ रहे श्रद्धालुओं के मोबाइल पैकिंग पाउच में एंट्री के समय पैक कर दिए जाएंगे। दर्शन करने के बाद मंदिर से निकलते समय गेट पर तैनात कर्मचारियों द्वारा ही इस पैक को खोला जाएगा। घरेलू एफएमसीजी प्रमुख डाबर इंडिया के तीन अनुषंगी कंपनियों पर अमेरिका और कनाडा में कई मुकदमे दायर हुए हैं। कंपनी पर उनके हेयर रिलैक्सर उत्पादों से गर्भाशय कैंसर और अन्य संबंधित स्वास्थ्य समस्याएं उत्पन्न होने के गंभीर आरोप लगाए हैं। शेयर बाजार में इसकी जानकारी देते हुए डाबर ने बताया कि उसकी तीन सहायक कंपनियां Namaste laboratories LLC, Dermoviva skin essentials Inc और डाबर इंटरनेशनल लिमिटेड मामलों का सामना कर रही है। केंद्रीय मंत्रालय के अधीन विभागों में सरकारी नौकरी के इच्छुक उम्मीदवारों के लिए काम की खबर। भारत सरकार के कॉरपोरेट मामलों के मंत्रालय के अधीन गंभीर कपट अन्वेषण कार्यालय ने law, financial analysis, forensic audit, banking और जनरल एडमिनिस्ट्रेशन विभागों में कुल इक्यानवे सीनियर कंसल्टेंट, जूनियर कंसल्टेंट और यंग प्रोफेशनल के पदों पर भर्ती के लिए विज्ञापन जारी किया है। देश के सबसे अमीर व्यक्तियों और सबसे प्रमुख उद्योगपतियों में एक गौतम अडानी सीमेंट उद्योग में एक नया धमाका कर सकते हैं। सीमेंट उद्योग में उतरने के बाद देखते देखते पहली पंक्ति में पहुंचने वाले गौतम अडानी के सामने एक नई डील का मौका आया है। अगर ये डील हो जाती है तो सीमेंट उद्योग में गौतम अडानी और उनके अडानी समूह की उपस्थिति पहले से मजबूत हो जाएगी। साल 2023 की मोस्ट अवेटेड फिल्म लियो 19 अक्टूबर यानी आज सिनेमाघरों में रिलीज हो गई है। थलपति विजय की इस फिल्म का फैंस जमकर जश्न मना रहे हैं। फिल्म का फर्स्ट डे फर्स्ट शो देखने के लिए थिएटर्स के बाहर ऑडियंस की लंबी लंबी कतारें देखी जा रही है और इसी के साथ लियो के बड़े अपकमिंग करने की उम्मीद है। हालांकि इस उम्मीद को झटका लग सकता है। दरअसल थलपति विजय की फिल्म को रिलीज हुए अभी कुछ ही घंटे हुए हैं और ये ऑनलाइन लीक हो गई है। हमारे द्वारा पूछे सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है नुन्नू गोलू कुमार, मोहम्मद फहीम, पार्वती रॉय, जितेंद्र ठाकुर, अनवर करीम खान, मोहम्मद सकीर हुसैन, मोहम्मद शहीद, परमात्मा सिंह, नौशद अंसारी, भान प्रकाश मौर्य। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की और आज का सवाल है, आपके पसंदीदा कलाकार कौन है? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के लिए।